नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम फोर टक्स ब्लाउज, जिसमें हम नीचे बेल्ट को भी अटैच करेंगे, को बनाना सीखेंगे। यहाँ पर हमने इसकी पूरी कटिंग स्टेप बाय स्टेप आपके साथ शेयर की है और यह ब्लाउज एकदम प्रॉपर फिनिशिंग के साथ जैसे बुटीक में रेडी किया जाता है, सेम मेथड से आपके साथ यहाँ पर मैं इसकी स्टिचिंग को भी शेयर करूँगी। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ हम इसकी कटिंग को सीखेंगे ताकि ज़्यादा बड़ी वीडियो न बन जाए, इसलिए हम यहाँ पर आपको इसके दो पार्ट्स शेयर करेंगे। तो चलिए इसकी कटिंग को सीखते हैं। इस ब्लाउज को बनाने के लिए हमें यहाँ पर सिर्फ चार माप लगने वाले हैं। सबसे पहले हमें इसकी जितनी लेंथ रेडी करनी है, फिर हमारी जो चेस्ट है वहाँ पर हमें इसकी कितनी जो है चौड़ाई रखनी है और साथ में इसका कमर का माप हमें कितना तैयार करना है। और हमें हर ब्लाउज के लिए टक्स पॉइंट्स की ज़रूरत होती है, तो हम ऊपर से जो है टक्स पॉइंट्स लेंगे। यहाँ पर जो है नॉर्मल साढ़े दस इंच का रहता है, लेकिन किसी किसी का यहाँ पर डिफरेंट भी होता है। और यहाँ पर हम जो है पाँच इंच की स्लीव्स को रेडी करेंगे और जिसकी जो है साढ़े छः इंच आगे से मोहरी रेडी रहने वाली है। तो चलिए हम इसकी कटिंग को करते हैं। यह हमारी साड़ी के ब्लाउज का कपड़ा है, जिस पर जो है एक साइड बनारसी बॉर्डर दिया हुआ है। हमने जो है इसी पर ब्लाउज को बनाना है। इसके साथ हम जो है इसमें लाइनिंग को अटैच करेंगे, तो हम इस जो है इसकी सारी कटिंग है जो वो लाइनिंग पर करेंगे। यहाँ पर मैंने लाइनिंग को डबल फोल्ड करके बिछा लिया है और इसकी जो है बंद वाली साइड मेरे साइड है। सबसे पहले हम इसकी लंबाई को मेजर करेंगे। जैसे आपको जितना भी ब्लाउज रेडी चाहिए आप उसे एक इंच एक्स्ट्रा पर यहाँ पर निशान लगाएंगे। तो हम यहाँ पर जो है सोलह इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर हम जो है इसके तीरे को मार्क करेंगे। यहाँ पर जो है इनके कंधे की चौड़ाई ज़्यादा है तो हम यहाँ पर छः इंच पर निशान लगाएंगे। अगर आपके कंधे की चौड़ाई कम है तो आप यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएं। सेम ऐसे ही हम यहाँ पर साढ़े छः इंच पर आर्म होल का निशान लगाएंगे और इसे सीधा कर लेंगे।
यहाँ पर मैं फुल tutorial कटिंग का आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिना किसी एडिटिंग के, जिससे आप जो है आसानी से ब्लाउज की कटिंग को सीख सके कि हमने कहाँ कहाँ पर क्या मेजरमेंट लिए हैं। अब हम यहाँ पर इसकी चेस्ट को मार्क करेंगे, जैसे कि हमारी चेस्ट है जो जितनी रेडी है उसका फोर्थ पार्ट यहाँ पर मार्क करेंगे। हमें यहाँ पर 19 इंच रेडी करना है तो हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच का निशान लगाएंगे और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। सेम हम कमर पर भी मार्क करेंगे, जितनी आपको कमर रेडी करनी है उसका फोर्थ पार्ट पर निशान लगाएंगे और एक इंच आगे हम जो है इसमें पीछे प्लेट्स डालेंगे, उसके लिए मार्जिन करेंगे और दो इंच हमें जो है एक्स्ट्रा का मार्जिन चाहिए। अब हम यहाँ पर भी इनको सीधा कर लेंगे। अब हम अपने आर्म होल की शेप करेंगे। हम यहाँ पर आर्म होल शेपर की सहायता से इस पर शेप दे लेंगे। इसी के साथ यहीं पर हम जो है अपने ब्लाउज के बैक नेक को भी मार्क कर लेंगे। यहाँ पर मैंने ब्लाउज के बैक नेक के लिए इसकी चौड़ाई जो है छः इंच रखी है और गहराई है इसकी जो वो साढ़े नौ इंच रखी है। हमारा जो बैक नेक है वो डीप रहने वाला है और नीचे से मैंने इसको जो है आधा इंच बढ़ाते हुए चौड़ाई को साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाया है और अब हम इन निशानों को सीधा कर लेंगे। और आर्म होल शेपर की सहायता से इसमें जो है राउंड इसे शेप दे लेंगे। यहीं पर इसी के साथ मैं इसके जो है पीछे की प्लेट को मार्क कर रही हूँ। जो है इनकी लेंथ थोड़ी ज़्यादा है तो इनकी हम जो है ग्यारह इंच पर निशान लगाकर प्लेट्स डालेंगे और इसकी चौड़ाई हम जो है चार इंच रखने वाले हैं। नीचे से इसकी गहराई है हम जो है पौना इंच दोनों साइड से मार्क करते हुए निशान लगा लेंगे और इन्हें जो है आपस में मिलाते हुए अपने प्लेट्स की शेप दे लेंगे। अब यहाँ पर हमारे जो मार्क है पिछले ब्लाउज के लिए वो कंप्लीट होती है। अब हमने जो निशान लगाए हैं वहाँ से इसे कट कर लेंगे।
यह देखिए हमारे ब्लाउज के बैक पार्ट की कटिंग यहाँ पर कंप्लीट होती है। अब हम अपने फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लाइनिंग के कपड़े को डबल फोल्ड करके बिछा लिया है और किनारी वाली साइड है जो वो मेरी साइड है। और यहाँ पर जो इसकी किनारी है इस पर हम सीधा एक निशान मार्क करते हुए इसे एक्स्ट्रा रखेंगे। हम इसको से आगे को मार्क करेंगे, यानी कि जो हमने लाइन ड्रॉ करी है हमें जो है मार्किंग सारी यहीं से करनी है। अब हमारा जो बैक पार्ट हमने कट किया था उसको इस पर बिछा लेंगे। अब यहाँ पर हम जो है इसके निशान को मार्क करेंगे तो हमें जो है ऊपर हमारे तीरे की साइड से सेम मेजरमेंट रखना है जितना हमारा बैक का था, और आर्म होल की साइड से भी हमें जो है इसको सेम रखना है। हम इसलिए इस पर सेम लाइनिंग ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें इसकी नीचे से जो है फ्रंट पार्ट के लिए एक इंच एक्स्ट्रा का कपड़ा लेना है यहाँ पर, क्योंकि हम यहाँ पर इसमें जो है ब्लाउज में बेल्ट को अटैच करेंगे तो हमारा जो बेल्ट को अटैच करने में कपड़ा लगेगा, तो हम इसलिए इसके यहाँ पर एक इंच इसकी लेंथ को एक्स्ट्रा लेंगे। और इसकी जो है चौड़ाई को भी हम यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे, तो हम जो है इसकी चौड़ाई वाली साइड आधा आधा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। यहाँ पर मैं आपको दोबारा बता देती हूँ, हमारे जो बैक पार्ट है उसको हमने कंधे की साइड और आर्म होल की साइड सेम रखा है और हमने इसकी जो है लेंथ को एक इंच बढ़ाया है और इसकी जो चौड़ाई है उसको आधा इंच बढ़ा के लिया है। ये हमारा बैक पार्ट है जिसमें हमने जो है फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब हम जो है जो हमारा बैक पार्ट है उसको यहाँ से हटा लेंगे। अब हमारा यह फ्रंट पार्ट है जिस पर हम निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम जो हमने आर्म होल के निशान मार्क किए थे सेम उनको ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पर। सबसे पहले हम आर्म होल को शेप देंगे, तो हम यहाँ से आधा इंच आगे बढ़ाते हुए फ्रंट पार्ट के लिए निशान लगाएंगे। इससे ज़्यादा हमें यहाँ पर नहीं करना है, हमें सिर्फ हा, हाफ इंच ही इसको बढ़ाना है। अब हम यहाँ बेल्ट की गोलाई के लिए निशान को लगाएंगे। नॉर्मली साढ़े बारह इंच पर निशान लगता है, लेकिन जिनकी हाइट है जो वो पाँच पॉइंट पाँच से ज़्यादा ही है तो आप उनके लिए जो है इस लेंथ को थोड़ा आगे बढ़ाएँ। तो हम यहाँ पर जो है साढ़े तेरह इंच पर एक निशान लगाएंगे। और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब हमने यह जो तेरह इंच का निशान लगाया है, इससे जो है आधा इंच ऊपर निशान लगाएंगे दोनों साइड। और आर्म होल शेपर की सहायता से इसको गोलाई दे लेंगे। आप इसे हाथ से भी गोलाई दे सकते हैं अगर आपके पास यह नहीं है। यह हमारे ब्लाउज की बेल्ट रहने वाली है। अब हम हमारे ब्लाउज की जो ऊपर की चोली का पार्ट रहता है वहाँ पर निशान लगाएंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ का जो टक पॉइंट है उसको मेजर करेंगे। हमारा यहाँ पर ग्यारह इंच का निशान आ रहा है और साथ में हम जो है इसकी चौड़ाई भी मार्क करेंगे। हम इसके लिए साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे और हमने जो यह निशान लगाया है इससे पौना पौना इंच दोनों साइड निशान लगाते हुए हमारी जो आगे फ्रंट की प्लेट है उसको ड्रॉ करेंगे। यह हमारी ड्रॉ हो चुकी है। अब हम इसके नेक को निशान लगाएंगे। हमारी यहाँ नेक की जो है सात इंच की गहराई रहने वाली है और इस सात इंच के निशान के बाद जो और जो हमारा नेक्स्ट निशान था साढ़े तेरह इंच, उन दोनों के बीच में एक निशान लगाएंगे और आर्म होल की साइड से भी हम लाइन को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर जो है हमें नीचे एक और निशान को मार्क करना है फोर्थ टक के लिए। तो हम यहाँ पर डेढ़ इंच पर नीचे से इसको एक निशान लगाएंगे और इस पर से एक सीधी लाइन रफली ड्रॉ कर लेंगे। यह हमारी परमानेंट नहीं है क्योंकि बीच में हम जो है निशान लगाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर उसे जो है दोबारा से मेजर करेंगे। हम यहाँ पर भी एक सीधी लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, जो हमने नीचे का टक पॉइंट लगाया था उससे ढाई ढाई इंच का गैप देते हुए इन चारों पर निशान को ड्रॉ कर लेना है। यह ध्यान रहे कि हमारे जो यह पॉइंट्स हैं उन सभी के अंदर जो गैप है वो ढाई ढाई इंच का हमें रखना है।
यह देखिए हमारा जो है फोर्थ टक पॉइंट है जो थोड़ा सा इधर आया है, तो अब हम इसे जो है पक्का कर लेंगे। और इसी के साथ हमारा जो ब्लाउज है उसके फ्रंट पार्ट की भी मेजरमेंट कंप्लीट होती है, लेकिन यहीं पर इसी के साथ हम इसके राउंड नेक को भी निशान मार्क कर लेंगे। यहाँ पर सेम हमें इसकी चौड़ाई तीन इंच और गहराई है हमने सात इंच पर निशान लगाया था और इसको सीधा करते हुए हम सेम आर्म होल शेपर की सहायता से यहाँ पर इसे राउंड शेप दे लेंगे। यह देखिए इसी के साथ हमारे जो फ्रंट पार्ट के भी ब्लाउज के निशान जो है मार्क हो चुके हैं। अब हमने जो ये निशान मार्क किए हैं यहाँ से अपने ब्लाउज की कटिंग कर लेंगे। यह देखिए हमारे जो ब्लाउज के फ्रंट पार्ट की भी यहाँ पर कंप्लीट कटिंग हो चुकी है। यह हमारे ब्लाउज के लिए हमने बेल्ट को भी कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमने जो बेल्ट कट की है उसकी लंबाई को कम करेंगे। हमने जो इसमें प्लेट डाली है उसको फोल्ड करके एक्स्ट्रा जो मार्जिन रहने वाला है उस पर एक निशान को लगा लेंगे। और नीचे से हमें जो है हमारी जितनी भी कमर रेडी है, यानी कि आठ इंच हमारी यहाँ पर कमर रेडी रहने वाली है, उस पर एक निशान लगाएंगे और उससे आगे दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हमने जो ये पॉइंट मार्क किए हैं इनसे एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। और इसी के साथ हमारी जो बेल्ट है उसकी भी कटिंग है जो वो कंप्लीट होती है। और यह हमारे ब्लाउज का बैक पार्ट है जिसकी हमने कंप्लीट कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हम लाइनिंग को मेन फैब्रिक पर रखते हुए अपने ब्लाउज की कटिंग को कर लेंगे। और इसी के साथ अब हम यहाँ पर अपनी स्लीव्स की भी कटिंग करेंगे, जिसको मैंने फोर्थ फोल्ड करके इसको बिछा लिया है। यहाँ पर हमारी जो स्लीव है उसकी लंबाई हमें पाँच से साढ़े पाँच इंच रेडी करनी है, तो उस हिसाब से मैं यहाँ पर जो है साढ़े छः इंच पर एक निशान लगाऊंगी। और इसकी चौड़ाई हमारी जो है साढ़े छः इंच रेडी रहने वाली, तो डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए हम यहाँ पर एक निशान को लगा लेंगे। और नीचे से हम यहाँ पर जैसे हमारे आर्म होल की जितनी हमें ज़रूरत है, जैसे कि हमारे यहाँ आर्म होल की जो गहराई है वो साढ़े आठ इंच पर रहती है, तो हम इसे जो है दो इंच आगे बढ़ाते हुए एक निशान लगा लेंगे। और नीचे से शेप देने के लिए हम यहाँ पर इसके तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे।
अब इसकी जो है ऊपर से गोलाई करने के लिए हम यहाँ पर ढाई इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस निशान को नीचे हमने जो तीन इंच का निशान लगाया था इस पर मिला लेंगे और यहाँ से हल्की हल्की गोलाई करते हुए एक लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। अब हमने ये जो निशान लगाए हैं यहाँ से अपने स्लीव्स की जो है कटिंग कर लेंगे। यह देखिए हमारी स्लीव भी कट के रेडी हो चुकी है। इसी के साथ आज की हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। इससे नेक्स्ट पार्ट में मैं आपके साथ इसकी स्टिचिंग को शेयर करूंगी। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।